जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप भारती रेलवे की ओफिशियल नूटिस है Government of India Ministry of Railway Recruitment Board CEN No. RRC 1-2019 Level 1 Post Level 1 Post that means यह Group D की नूटिस है Important Notice recording and modification link for uploading photographs and or signature यदि आपके photographs और signature में कोई fault है जिसकी वज़े से आपका application status wrong बता रहा है या field बता रहा है या disqualified बता रहा है तो आप उसको modified कर सकते हैं हम देख लेते हैं आगे जैसा कि आप जानते हैं कि इसकी modification link 26 11 2021 को modified link upload कर दी गई थी बट आपका जो है modified link मतलब start नहीं हो पाया था जो कि 15 12 2021 से work करने लगेगा upload कर सकते हैं सबके लिए open कर दिया जाएगा आप अपने photographs और signatures को उस पे आप submit कर सकते हैं अगी रिनवेर फोटो आप लगा सकते हैं वन टाइम अपॉर्चनिटी अप दोस अप्लिकेशन हाब बीन रिजेक्टर जिनके अप्लिकेशन रिजेक्ट कर दिया गया थे उनके लिए फिर से पुना ओपन कर दिया गया है और इसके तुरू आप अपने status को फिर से आप सही कर सकते हैं अपने photographs और signatures को इस पे upload कर सकते हैं all the candidates में check their application status, सभी बच्चे जितने भी RRC group D के candidates हैं सभी अपने status को चेक्क कर सकते हैं उनका form accept हुआ है और risk हुआ है अगर risk हुआ है तो किस वज़े से reject हुआ है और उसको implement कर सकते हैं आप फिल करके आप अपना सारा का सारा इस्टत जान सकते हैं Candidates are advised to keep ready there scanned photograph अब यह क्या किया जाता है कि इनको scanned photograph जो भी फोटोग्राइफ हो वह scanned लगाए not to be captured by इस फोटोग्राइफ फोटोग्राइफ आप अपने फोटोग्राइफ को इस तरह से आपको बताया गया था तब आपको बताया गया था तब आपको बताया गया था उसी तरह से आपको पूरा का पूरा कंप्लीट करना है नेच्ट है देख लेते हैं Candidates whose applications were already accepted need not apply any of them मतलब आपको अगर आपके form accepted दिखा रहे हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना है जिस तरह से भी है उसी तरह से आप उसे रहन देंगे बाकि नहीं है इसमें आपको कुछ कोई मतलब नहीं है इसका sense यही है कहनेगा कि आप सीधे सीधे अपनी चीजों को upload कर लें यदि आपके form reset कर दिए गया कि सिकारण बस तो आप उसे 12-15-2021 से आप उसको renew कर सकते हैं उसे आप upload कर सकते हैं तो उस पर workout करें बाकि जैसा कुछ भी रहेगा हम आपको inform करते रहेंगे time to time और यह आपके official notice है इस वज़े से मैंने सुचा कि आपके समझ इसकी प्रस्तिती अनिवार्य है और आपको इस बात की सूचना दी जाने चाहिए कि आपके exams अब डिले नहीं होने वाले हैं यह कोई और information मिलती है तो हम आपको inform करेंगे thank you